Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों Xiaomi जल्दी इंडियन मार्केट में अपना काफी तगड़े कैमरे वाला low budget 5G smartphone launch करने वाला है, जिसका नाम है Xiaomi redmi 13। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Xiaomi redmi 13 की कंप्लीट डिटेल के बारे में। ये मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.79 इंचेस के एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20.5:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 396 ppi होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मोबाइल में पांडा ग्लास की स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की तो यह मोबाइल आपको 205 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि इन एंड फील में काफी बल्कि होगा और इस मोबाइल का रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों Xiaomi की तरफ से आपको इस मोबाइल में काफी तगड़ा डिस्प्ले सेगमेंट देखने को मिलेगा। तो इस मोबाइल में कंटेंट वॉचिंग में आपको काफी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस मोबाइल का बिल्ड क्वालिटी की तो इस मोबाइल में फ्रंट और बैक ग्लास और फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा। तो इस मोबाइल का लुक और डिजाइन एकदम प्रीमियम होगा और इस मोबाइल का वन हैंड यूज और ग्रिप भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के प्लेटफॉर्म के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, जो कि हाइपर ओएस पे बेस्ड होगा। तो आपको इस मोबाइल में काफी ज्यादा ब्लोटवेयर्स भी देखने को मिलेंगे। चिपसेट की बात करें तो इस मोबाइल में MediaTek Helio G91 ultra processor आपको देखने को मिलेगा। तो इस मोबाइल का प्रोसेसर बस आपको एवरेज ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल का परफॉर्मेंस की तो आप इस मोबाइल से लो टू मीडियम सेटिंग में ही गेमिंग कर पाएंगे। हायर सेटिंग में आपको काफी ज्यादा हीटिंग इशू इस मोबाइल में देखने को मिलेगा और इस मोबाइल के डे टू डे परफॉर्मेंस आपको एकदम स्मूथ देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल का ग्राफिक्स की तो इस मोबाइल में माली G fifty two M C two G P U आपको देखने को मिलेगा। तो इस मोबाइल के ग्राफिक्स भी बस आपको एवरेज ही देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस मोबाइल में एक एवरेज प्लेटफॉर्म होगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें आपको 108 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में एचडीआर का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की तो आप इस मोबाइल से फोर के टेन एटी पी में काफी अच्छी क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर पाएंगे। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो इस मोबाइल में 13 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों इस मोबाइल में किलर कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की तो इस मोबाइल में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी एट जीबी और two hundred fifty six GB के वेरिएंट्स में देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की तो यह मोबाइल आपको छह और आठ जीबी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो इस मोबाइल में एक काफी अच्छी क्वालिटी का मोनो स्पीकर आपको देखने को मिलेगा और three point five M M jack का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में वर्चुअल प्रॉक्सिमिटी सेंसिंग का फीचर भी देखने को मिल जाएगा, जो कि इस मोबाइल का काफी अच्छा फीचर होगा।
अब बात करते हैं इस mobile का बैटरी की, जिसमें आपको 5030 एम एच की एक एल बैटरी आपको देखने को मिलेगी। तो इस mobile का बैटरी बैकअप आपको काफ़ी तगड़ा देखने को मिलेगा। अगर बात करें चार्जिंग की तो इस mobile में 33 वॉट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस mobile का कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस mobile में 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी का फीचर भी इस mobile में होगा। अब चलते हैं इस mobile का सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको ब्लैक, गोल्ड, ब्लू और पिंक कलर्स में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे होगा। अगर बात करें इस mobile का रिलीज डेट की तो ये mobile तीन अगस्त को इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों Xiaomi की तरफ से आपको इस mobile में काफ़ी कम प्राइस में काफ़ी अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे अकॉर्डिंग अगर आपको एक अच्छा कैमरा फ़ोन चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं। तो चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की। तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी एट आउट ऑफ टेन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।